सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to Loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 11 जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है Maths विषय से। और इसमें आज हम जिस टॉपिक को समझेंगे वो है राशियों की तुलना, यानी दो चीज़ें हैं, उन्हें हम गणित में उनकी तुलना कैसे करते हैं और तुलना करने के लिए जब तक दोनों इकाइयाँ समान ना हो तब तक हम तुलना भी नहीं कर सकते। तो चलिए आज हम इसी को ही सीखते हैं इस worksheet में। तो मेरे साथ शुरू करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर अगर आप देखें कि यहाँ पर दो फलों के चित्र दे रखे हैं। पहला लिखा हुआ है स्ट्रॉबेरी 20 ग्राम और यहाँ पर सेब लिखा हुआ है 200 ग्राम। फिर दूसरे चित्र में लिखा हुआ है साइकिल की गति 10 किलोमीटर पर आर यानी 10 किलोमीटर प्रति घंटा और कार की गति 50 किलोमीटर पर आर यानी 50 किलोमीटर प्रति घंटा। सामान्यतः हम अपने दैनिक जीवन में दो वस्तुओं की तुलना करते हैं और ऐसा होता भी है। ऐसा करने से हम पाते हैं कि वह एक दूस, एक वस्तु दूसरी वस्तु की कितनी गुना है या दूसरी वस्तु पहली वस्तु का कितना भाग है। इसके लिए हम क्या करते हैं, वस्तुओं की तुलना करने के लिए हम अनुपात का उपयोग करते हैं। अनुपात ज्ञात करते समय दोनों वस्तुओं की इकाई समान होनी चाहिए और अनुपात का चिन्ह आप देखिए ऐसा होता है, ये जो यहाँ पर लगाया हुआ है ना, दो बिंदियाँ लगाई हुई हैं, इसको हम कहते हैं अनुपात। फिर इसके बाद है कि अनुपात की खुद की कोई इकाई नहीं होती है। तो ये तीन चार बातें हमें अनुपात निकालते समय ज्ञात होनी चाहिए। यानी हम तुलना, मैंने पहले भी बताया आपको, हम तुलना जब ही कर सकते हैं जब दोनों की इकाइयाँ समान हों, तभी तो हम उनका अनुपात निकाल सकते हैं। फिर इसके बाद आता है समतुल्य अनुपात। ये समतुल्य अनुपात क्या होता है? अलग-अलग अनुपातों को समान भिन्न में बदलकर उनकी तुलना की जा सकती है। जैसे अगर हम ऊपर देख रहे हैं कि सेब तो लिखे हैं ग्राम में और स्ट्रॉबेरी लिखे हो किलोग्राम में, तो पहले हमें किलोग्राम को ग्राम में चेंज करना पड़ेगा, तभी तो दोनों की इकाई समान होगी ना। यदि दो भिन्न आपस में बराबर हैं तो उन्हें समतुल्य अनुपात कहा जाता है। अब आप समझे, राशियों की तुलना करने के लिए उनके अनुपात ज्ञात करना ही सबसे आसान तरीका होता है, क्योंकि दो चीज़ों के बीच में जब हम तुलना करते हैं तो हम अनुपात से, आमतौर पर हम अनुपात से ही उनकी तुलना करते हैं और यही सबसे अनु आसान तरीका होता है।
राशियों का अनुपात एक भिन्न राशि होती है। तो चलिए एक उदाहरण की सहायता से हम इसको समझें। तीन किलोमीटर का 300 मीटर के साथ अनुपात। देखने में तो समझ ही नहीं आता क्योंकि एक किलोमीटर है और एक मीटर है। तो इसको हम जब रख के देखते हैं तो तीन किलोमीटर और अनुपात का चिन्ह मैंने आपको बताया ये दो बिंदियाँ। तीन किलोमीटर अनुपात 300 मीटर। तो सबसे पहले अगर हम किलोमीटर को मीटर में चेंज कर दें तो दोनों तरफ़ बराबर हो जाएगा। तो एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर तो तीन किलोमीटर में तीन गुना एक हज़ार मीटर और सामने तो 300 मीटर है ही। पहले दोनों राशियों को एक ही इकाई में लिखते हैं। यहाँ थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, आपको यहाँ पर लिखना है इकाई। इकाई। इकाई का मतलब होता है यूनिट, यानी दोनों की यूनिट सेम होनी चाहिए, यानी दोनों तरफ़ मीटर होना चाहिए या फिर दोनों तरफ़ किलोमीटर होना चाहिए। फिर तीन गुना एक हज़ार मीटर से क्या आया? तीन हज़ार, और सामने तीन सौ है ही। जब हमने इसको भाग करके देखा तो सरल रूप में अनुपात आया दस अनुपात एक। तो इसी तरह से जब हमें दो चीज़ों को बराबर करना होता है तो उसके कुछ उदाहरण यहाँ पर हैं। जैसे एक रुपये में सौ पैसे एक सौ पैसे होते हैं, एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं, एक घंटे में साठ मिनट, एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर यानी एक सौ सेंटीमीटर, एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर और एक दर्जन मतलब बारह चीज़ें। अब अगला टॉपिक है कि राशियों को समानुपात में रखना। और राष्ट्रीय ध्वज सदैव एक निश्चित लंबाई व चौड़ाई के अनुपात में ही बनाए जाते हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उनका अनुपात हर तरफ़, हर झंडे में एक जैसा ही होता है। तो चलिए एक और उदाहरण समझें। एक कंप्यूटर प्रयोगशाला में छह विद्यार्थियों के लिए तीन कंप्यूटर होने चाहिए। ज्ञात कीजिए कि 24 विद्यार्थियों के लिए कितने कंप्यूटरों की आवश्यकता होगी। तो जो हमें दे रखा है पहले हम वो लिखते हैं। छह विद्यार्थियों के लिए कंप्यूटरों की संख्या कितनी होनी चाहिए? तीन। तो फिर एक विद्यार्थी के लिए कंप्यूटरों की संख्या तीन बटा छः और 24 विद्यार्थियों के लिए कंप्यूटरों की संख्या जो एक है तीन बटा छः उसको हम 24 से गुणा कर देंगे तो इसका मतलब 24 विद्यार्थियों के लिए आ जाएगा। तो जब हमने इसको करके देखा तो आप, मैंने आपको इसकी गुणा सिखा रखी है परिमेय संख्याओं की, तो हम इसको ऐसे कर सकते हैं, जो आमने सामने होता है उसको हम आपस में भाग कर सकते हैं, जैसे छः कम छः और छः चौक चौबीस और उत्तर आया तीन गुना चार यानी बारह कंप्यूटरों की हमें आवश्यकता होगी।
फिर दूसरा उदाहरण है कि राजस्थान की जनसंख्या है 570 लाख और यूपी की जनसंख्या है 1660 लाख। राजस्थान का क्षेत्रफल तीन लाख प्रति वर्ग किलोमीटर और यूपी का क्षेत्रफल दो लाख प्रति वर्ग किलोमीटर है। तो स्थिति देखिए क्या है, दोनों राज्यों में प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या कितनी है और किस राज्य की जनसंख्या कम है, अब हमें ये पता लगाना है। तो देखिए एक उदाहरण तो है कि जैसे राजस्थान का तीन लाख प्रति वर्ग किलोमीटर में राजस्थान की जनसंख्या कितनी है, 570 लाख। तो प्रति वर्ग किलोमीटर की व्यक्तियों की संख्या कितना आएगा, 570 बटा तीन। इसको जब हमने भाग करके देखा तो उत्तर आया 190 लाख। अब इसी तरह से हमें यूपी की जनसंख्या प्रति वर्ग किलोमीटर निकालनी है। तो इसको हम कैसे करेंगे, हमें ये पता है कि यूपी की जनसंख्या कितनी है, छह सौ, एक हजार छह सौ साठ लाख। तो प्रति वर्ग के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्योंकि वहां पर है दो लाख प्रति वर्ग किलोमीटर यूपी का क्षेत्रफल, तो इसको दो से भाग करना पड़ेगा। तो हमारे पास जो उत्तर आएगा वो आएगा, कितना आएगा बताइए, भाग करके देखिए, 830 लाख। तो ये तो आ गया यूपी की जनसंख्या का प्रति वर्ग किलोमीटर में वो कितनी जनसंख्या रहती है यूपी की। और अब बताइए दोनों में से किसकी जनसंख्या कम है, तो किसकी जनसंख्या कम है, राजस्थान की। दूसरे उत्तर का, दूसरे का उत्तर है राजस्थान। इस तरह से हम यहाँ पे दूसरे का उत्तर लिख देंगे। तो चलिए अब हम अभ्यास करते हैं और अनुपात ज्ञात करें। पहला प्रश्न है अनुपात ज्ञात करें और दूसरा प्रश्न अब हम करने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन यानी पहला क्वेश्चन है अनुपात ज्ञात करें और इंग्लिश में फाइंड द रेशो। तो क्या हमें एक अनुपात ज्ञात करना है, जैसे हमने पहले समझा था, फाइव रुपीज टू फिफ्टी पैसा यानी पाँच रुपए को और पचास पैसे का अनुपात हमें ज्ञात करना है। तो हमें ये पता है कि एक रुपए में कितने पैसे होते हैं, सौ पैसे। तो पाँच रुपए में कितने पैसे होंगे, पाँच सौ पैसे। तो पाँच सौ पैसा, अब दोनों बराबर हो गए, पाँच सौ पैसा, पाँच रुपए का मतलब पाँच सौ पैसा अनुपात पचास पैसा। इसको हमने भाग करके देखा, उत्तर आया दस बटा एक। तो अनुपात हुआ दस अनुपात एक यानी टेन रेशो वन। फिर question number two, part number two, 15 kg to 210 grams, 15 kilogram से 210 ग्राम, इसका अनुपात निकालना है हमें। हमें ये पता है कि एक किलोग्राम में 1000 ग्राम यानी one kilogram is equal to 1000 grams. तो 15 केजी में कितने ग्राम्स होंगे? 15,000 ग्राम्स होंगे। अब दोनों बराबर हो गए, 15,000 ग्राम्स रेशो 210 ग्राम्स। तो फिर हम इसको ग्राम्स में नहीं देखते, अब हम इसको डिवाइड करके देखते हैं। तो हमारा डिवाइड करने पर आंसर आएगा 15 बाय 500 बाय 7। तो इसकी जो रेशो बनेगी वो बनेगी 500 रेशो 7। ये इसका आंसर होगा। Now the third part is 9 metre to 27 centimetre, यानी 9 मीटर और 27 सेंटीमीटर का अनुपात करना है। तो we know 1 metre is equal to 100 centimetre, यानी एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। तो 9 मीटर में कितने सेंटीमीटर होंगे? 900 सेंटीमीटर। अब हमने दोनों को इक्वल कर दिया, 900 सेंटीमीटर रेशो 27 सेंटीमीटर। फिर हमने इनको दोनों को डिवाइड करके देखा, आंसर आया 100 by three, then answer is 100 ratio 3। इस तरीके से हमें इसको सॉल्व करना है। Fourth part is 30 days to 36 hours, यानी 30 दिन को और 30 36 घंटे के बीच में अनुपात निकालना है। तो पहले हम 30 दिन को घंटों में चेंज कर देंगे ताकि दोनों बराबर हो जाएं। हमें पता है कि एक दिन बराबर 24 घंटे, तो 30 दिनों में कितने घंटे होंगे? 720 घंटे, 30 गुना 24। तो अब हम इनका अनुपात निकालें, 720 आवर्स अनुपात 36 आवर्स, इनको डिवाइड किया, देन आंसर इज 20 बटा एक यानी 20 बाय 1। तो आंसर बन जाएगा 20 ratio 1। This is your answer. फिर प्रश्न नंबर 2 है कि अपने दैनिक जीवन से कुछ उदाहरणों की सूची बनाएं जहां अनुपात और समानुपात का उपयोग होता है। तो देखिए ऊपर भी हमने एग्जाम्पल पढ़ा, जैसे हम जब स्पीड का पता लगाते हैं, गति का पता लगाते हैं, उसमें भी यूज़ होता है। इसी तरह से जब हम दो फलों की तुलना करते हैं या भार की तुलना करते हैं तो सब जगह अनुपात का यूज़ होता है। इस प्रश्न को आपको खुद से करना है। तो ये तो थी आज की worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत के साथ पढ़ते रहिए और अपने हाथों को नियमित रूप से साबुन और पानी से धोएं अगर आपको कोविड नाइन्टीन से बचना है तो। तो याद रखिएगा ना, जब तक कोई दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। धन्यवाद।